राजस्थान बोर्ड दसवीं व बारहवीं कक्षाओं को छोड़कर राज्य में सभी कक्षाओं के सभी स्टूडेंट्स को इस बार अगली कक्षा में प्रमोट कर दिया जाएगा। कोरोना वायरस संक्रमण के फैलने और लॉकडाउन के चलते पिछले कई दिनों से स्कूल बंद हैं। अब लंबित परीक्षाओं को करवाना संभव नहीं है। ऐसे में अशोक गहलोत सरकार ने फैसला लिया है कि राज्य में पहली कक्षा से नवीं कक्षा तक व ग्यारहवीं कक्षा के सभी छात्रों को अगली कक्षा में भेज दिया जाएगा। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के से शिक्षण संस्थाओं में शैक्षिक सत्र की स्थिति और आगामी सत्र की तैयारियों की समीक्षा के दौरान अशोक गहलोत ने इसके निर्देश दिए हैं। इसके बाद शनिवार को इसके सरकारी आदेश भी जारी कर दिए गए हैं। शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा ने ट्वीट करा कर कहा है, प्रदेश में कोरोना से उपजी विपरीत परिस्थितियों की वजह से कक्षा दस व बारह को छोड़कर सभी छात्रों को प्रमोट किया जाएगा। साथ ही प्रदेश के सभी स्कूल संचालकों को निर्देशित किया जाता है कि वे पंद्रह मार्च के बाद बकाया कोई भी शुल्क, वर्तमान में लागू फीस व अग्रिम फीस का भुगतान तीन माह तक स्थगित रखें। सीएम ने ट्वीट कर, कर कहा है, सभी उच्च शिक्षा एवं तकनीकी शिक्षा से जुड़े संस्थानों में पंद्रह अप्रैल से ग्रीष्म अवकाश घोषित किया जा सकता है। उन्होंने ये भी कहा है कि स्कूलों में पंद्रह अप्रैल से ग्रीष्म अवकाश नहीं होगा। उन्होंने सभी प्राइवेट स्कूल के संचालकों को निर्देश दिए कि आगामी तीन माह की अग्रिम फीस नहीं ली जाए, यानी तीन माह के लिए फीस को स्थगित किया गया है। सीएम ने कहा कि फीस के अभाव में किसी भी छात्र का नाम नहीं काटा जाएगा। सीएम ने ट्विटर पर बताया कि राजस्थान तकनीकी विश्वविद्यालय से संबद्ध संस्थानों में लॉकडाउन हटने के बाद आठवें सेमेस्टर की परीक्षाएँ प्राथमिकता से करवाने का निर्णय भी लिया गया है। बता दें कि देश में लॉकडाउन के चलते स्कूल कॉलेज बंद हैं और परीक्षाएँ भी ना हो सकी, इसी वजह से यह फैसला लिया गया है।
अगर वो सारे ऐसे चलो आदमी तो कहे चल वो है।